नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE. दोस्तों वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा।
Tvs Sport 110 BS6 colour black and green. Friends, please visit Berhampur TVS showroom, Murshidabad districts. आइए दोस्तों हम फीचर्स के बारे में जानते हैं। 15% more mileage, patented econometer, Asia book of records highest fuel economy 110 kilometre per litre. दोस्तों इसमें जो आपको परफॉर्मेंस मिलेगा, powered by EcoThrust technology, long life Dura life 110 CC engine, digital ignition मतलब कि ECU electronic control unit इसमें है। स्टाइल में आपको मिलेगा fast in segment styling, day time LED running light मतलब कि DRL, sporty headlight, premium 3D logo, all new graphics and sporty design. और दोस्तों अभी इसकी जो एक शोरूम प्राइस है 62,980 रुपीज़। तो दोस्तों ये जो फ़ोन नंबर मैंने आपको दिया है यहाँ पर, प्लीज़ इस नंबर पे आप कॉल करो और आप इस बाइक को ख़रीद लो, या फिर आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ना दोस्तों। दोस्तों इस बाइक में आपको एक फुल्ली एल्युमिनियम ग्रैब रेल मिलता है। साथ ही इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है 175 mm, कार्ब वेट 112 kg with 90% fuel और पे लोड है इसमें 130 kg। दोस्तों इस बाइक की जो फ्रंट सस्पेंशन है इसमें आपको मिलता है टेलीस्कोपिक ऑयल डंपेट, जो इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से एकदम परफेक्ट है। साथ ही दोस्तों इस बाइक में आपको फ्रंट साइड ब्रेक में मिलता है 130 mm drum with synchronise braking technology और इसमें आपको मिलता है फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील, जिसमें आपको टायर में मिलता है 2.75 into seventeen inch tube tyre. Bike की रियर साइड में आपको मिलता है 5 step adjustable hydraulic shock absorber, जिसमें आपको स्प्रिंग मिलता है दोस्तों, दोनों तरफ ही सेम है और ग्लॉसी फिनिशिंग है इसमें, जो देखने में बहुत ही अच्छा है। साथ ही ग्रीन और ब्लैक कलर में दोस्तों ये और भी निखर के आया है। और दोस्तों इस बाइक में रियर साइड में आपको ब्रेक में मिलता है 110 mm drum with synchronise braking technology और जिसमें आपको फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील के ऊपर टायर सेक्शन में मिलता है 3 into seventeen inch tube tyre. दोस्तों इस बाइक में आपको मिलता है एक fully metal heavy build sari guard, finishing बहुत ही अच्छा है और टॉप क्वालिटी है दोस्तों। साथ ही इसी के साथ देखिए जुड़ा हुआ है लेडीज़ फुटरेस्ट और इसमें आपको मिलता है एक पिलियन फुटरेस्ट जो बॉडी के साथ जुड़ा है, काफ़ी मजबूत है और इसमें आपको रबर मिलता है दोस्तों। और अगर आप थोड़े दूर से देखते हो तो देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एक चेन कवर दोस्तों। हाँ बिल्कुल चेन को यहाँ पर कवर किया गया है ताकि चेन गंदा ना हो। साथ ही देखिए यहाँ पर एक कैप आपको मिलता है नीचे, इस कैप को बस आपको ओपन करना है और एवरी 500 किलोमीटर के बाद आपको चेन लूप करना है।
दोस्तों इस बाइक की जो कलर कॉम्बिनेशन है बहुत ही आई कैचिंग है, ब्लैक एंड ग्रीन। साथ ही अगर मैं आपको सीट के बारे में कहूं तो डुअल टोन सीट है। देखिए इसके ऊपर आपको स्टिच मिलता है धागे से जो व्हाइट कलर में है, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मतलब कि ये सीट भी बहुत ही आई कैचिंग है दोस्तों। साथ ही इस सीट में आपको मिलता है लॉन्ग एंड सॉफ्ट सीट। सच में दोस्तों बहुत ही लंबा सीट है और बहुत ही नरम सीट है। राइडर हो या फिर पिलियन, दोनों के लिए ये सीट बहुत ही अच्छा है दोस्तों। मुझे ऐसा लगता है कि 60 किलोमीटर के ऊपर भी आप इसे लॉन्ग राइड कर सकते हो, मतलब कि डेली रूटीन के लिए बहुत ही अच्छा बाइक है और माइलेज भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। देखिए कितना सॉफ्ट सीट है दोस्तों। फैमिली मेम्बर हो या फिर दोस्त, आप आसानी से पीछे बैठा कर लॉन्ग राइड आप कर सकते हो इस बाइक में। साथ ही आपको यहाँ पर मिलते हैं फुल्ली एल्युमिनियम मेड। हाँ बिल्कुल दोस्तों, ये एल्युमिनियम मेड एक फुल्ली ग्रैब रेल आपको मिलता है जो बहुत ही मजबूत है और इसे यहाँ पर सिल्वर कलर में रखा गया है। दोस्तों इस बाइक की जो टैंक कैपेसिटी है 10 लीटर्स इंक्लूड रिजर्व, और साथ ही दोस्तों इसमें आपको माइलेज मिल जाएगा 75 किलोमीटर पर लीटर। और हाँ, यहाँ पर देखिए क्रोम फिनिश कैप आपको मिलते हैं टैंक के ऊपर। साथ ही दोस्तों ये जो स्पीडोमीटर है इसमें आपको मिलता है इग्निशन कम स्टीयरिंग लॉक, और इसमें आपको मिलता है स्पीडोमीटर के साथ ओडोमीटर और डीआरएल लैंप। और इसमें और जो फीचर्स आपको देखने को मिल जाएगा, fuel gauge, power indicators, malfunction indicator, stand signal indicator, high beam indicator और न्यूट्रल इंडिकेटर लैंप आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों। दोस्तों लेफ्ट साइड हैंडल बार में आपको यहाँ पर क्लच के साथ मिलता है एक सॉफ्ट ग्रिप, और साथ ही हाई क्वालिटी स्विच में आपको यहाँ पर मिलता है high beam low beam switch, yellow colour में पास बाय स्विच, यहाँ पर नीचे आपको साइड इंडिकेटर स्विच और एकदम नीचे आपको हॉर्न स्विच मिलता है दोस्तों। साथ ही क्लिप ऑन हैंडल बार आपको यहाँ पर नहीं मिलता है, एक रॉड हैंडल बार आपको यहाँ पर ब्लैक कलर में मिल जाता है दोस्तों। साथ ही यहाँ पर देखिए जो थ्रॉटल ग्रिप है इसकी भी क्विक रेस्पॉन्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर स्विच सेक्शन में आपको लाइट ऑन ऑफ स्विच मिलता है, नीचे सेल्फ स्टार्ट सिस्टम मिलता है दोस्तों, और हैंड ऑपरेटेड ब्रेक भी बहुत ही नरम है। दोस्तों इस बाइक में आपको यहाँ पर देखिए फुल्ली मेटल एक क्रैश गार्ड या फिर आप इसे लेग गार्ड कह लो आपको मिलता है। साथ ही यहाँ पर एक सिंगल बिग साइज हॉर्न आपको देखने को मिल जाएगा जो काफ़ी लाउड है। और दोस्तों इंजन सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलता है single cylinder 4 stroke fuel injection air cooled spark ignition BS6 FI engine, displacement 109.7 cc, maximum power 6.1 kilowatt at the rate 7350 RPM, 8.2 bhp है दोस्तों इसमें। साथ ही मैक्सिमम टॉर्क आपको देखने को मिल जाएगा 8.7 newton metre at the rate 4500 RPM। दोस्तों इसमें आपको बोर मिलेगा 53.5 mm और स्ट्रोक 48.8 mm और क्लच वेट मल्टीप्लेट क्लच है दोस्तों इसमें। ट्रांसमिशन है 4 स्पीड कांस्टेंट मैश और ETFI मतलब कि फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों। और इसमें आपको गियर पैटर्न मिलता है ऑल अप। साथ ही साइलेंसर के ऊपर देखिए आपको अच्छा खासा क्रोम फिनिश मिल जाएगा जिससे ये देखने में बहुत ही आई कैचिंग हो गया है।
दोस्तों इस बाइक की जो डीआरएल है, मतलब कि डे टाइम एलईडी लाइट, बस उसे छोड़ के इस बाइक में सभी बल्ब है दोस्तों। साइड इंडिकेटर हो, फ्रंट हो या फिर रियर हो दोस्तों, सभी में आपको बल्ब ही मिलेगा। इस बल्ब सेक्शन में आपको हेडलाइट में मिलता है 12 वोल्ट एच एस वन थर्टी फाइव बाई थर्टी फाइव वाट की एक हेडलैम्प आपको फ्रंट साइड में मिलता है। और दोस्तों इस बाइक को अगर आप ओवरऑल देखो तो बहुत ही खूबसूरत बाइक है, लाइट वेट बाइक है दोस्तों। और जो प्लस पॉइंट है इसमें मैं आपको फिर से एक बार कह दूं, low maintenance, light weight, big size headlight है इसमें, लॉन्ग एंड सॉफ्ट सीट है इसमें आपको मिलता है और माइलेज का बाप है। बिल्कुल दोस्तों माइलेज बहुत ही ज़्यादा है इस बाइक की। इसमें एक रिकॉर्ड की है 110.12 किलोमीटर पर लीटर की। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि आपको शायद माइलेज 75 किलोमीटर पर लीटर ही मिलेगा ऑन रोड कंडीशन में, इंडियन रोड कंडीशन में आप जब इसे खुद राइड करोगे तब। तो दोस्तों आप अगर चाहो तो इस बाइक के साथ जरूर जा सकते हो, साथ ही इस कलर के साथ, क्योंकि ये देखने में बहुत ही आई कैचिंग है दोस्तों। प्लीज़ आप इस कलर को एक बार शोरूम में ज़रूर देखो अगर आपके नज़दीकी शोरूम में ये कलर अभी अवेलेबल है तो। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। जाते जाते हम मिलते हैं और एक नए अपडेट के साथ। Thank you.